कॉंगरेस जिस मैनिफेस्टों के साथ चुनाव में उतरी थी, उसमें संविदा कर्मियों को नेमित करने की बाद भी कही गई थी। गहरोत काबिनेट की बठग में संविदा कर्मियों के लिए अलग से सिवा नियम बनाने का फैसला लिया गया। इसे पहले मंत्री बीडी कल्ला के अध्यक्षता में सम्विदा कर्मियों के नेमती करण को लेकर एक कमिटी गठित की गई थी उसी कमिटी के सिफारिश के आधार पर मंत्री मंडल ने बुधवार को राजस्थान कांट्राक्च्चुल अपॉइंट्मेंट्स टू सिविल पोस्ट्स रूल्स 2021 बनाने पर मोहर लगा दी है बुधवार को ही कैबिनेट की बैठक से सम्विदा कर्मियों के लिए राहत और सुफूर देने वाली खबर सामने आई गैलो सरकार ने सम्विदा कर्मियों के निमती करण को लेकर गठित की गई बीडी कल्ला कमिटी के सिफारिशों के आधार पर राजसान कॉंट्रेक्श्वल अपॉइन्मेंट टू सेविल पोष्ट रूस टूटाउजन ट्वंटीवन बनाने का फैस्ता किया है सरकार के इस पैसले से अलग-अलग सरकारी वेभागों में काम कर रहे तकरीव असी हजार सम्विदा कर्मियों को लाभ मिलेगा कॉंग्रेस ने अपने चुनावी घोष्टना फत्र में सम्विदा कर्मियों को नियमित करने का वादा किया था इसके लिए भीडी कल्ला की अध्यक्ष्टा में एक कमीटी भी बनाए गए थी मामले में हो रही देरी को लेकर विपक्ष भी लगातार सवाल उठा रहा था सरकार केस फैसले से विपक्ष का ये मुद्धा हाथ से निकल जाएगा में पावर के आवश्रक्ता की पूर्टी के लिए ऐसे कार्मिकों को समविधा पर निप्ति करने के नियम बनाए जाने का मार्ग प्रशस्त होगा और सरकार भविश्य में सरकारी करमचारियों की तरह इन कार्मिकों को भी निप्ति कर सकेगी इसी मांग को लेकर पिछरी 50 दिन से समविधा कर्मी शहीद इस्तमारक पर धर्णा दे रहे हैं भरत राग जी मीडिया जापो